आज हम बनाने जा रहे हैं Nimki, जिसे हम नमक पारे के नाम से भी जानते हैं। तो चलते हैं बनाने की तरफ। सबसे पहले हमें लगेगा Maida, Ajwain, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर। तो सबसे पहले हम Maida में नमक डालेंगे अपने स्वाद अनुसार। अब हम हाफ टी स्पून Ajwain डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून शक्कर और फोर टीस्पून रिफाइंड ऑयल। और इसे अच्छे से मिलाएंगे। ध्यान रखिएगा कि पानी जब लेंगे हमें थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर इसका एक अच्छा सा मुलायम सा डो बनाना है। ठीक उसी तरह जिस तरह हम रोटी या पूरी बनाने की तरह मैदे का डो बनाते हैं, उसी तरह इसका भी एक अच्छा सा डो बनाना है जो कि बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम होगा। उसका छोटा-छोटा लोइया बना लेंगे। बेलन लेने के बाद उसे चिकना कर ले तेल या घी से, जो भी आपको पसंद आए। अब इसे गोल आकार में बेल ले। इसको गोल आकार देने के बाद नाइफ या पिज़्ज़ा कटर से आप इसको अपने मनपसंद शेप्स में काट ले। मैंने इसे रोम्बस शेप में काटा है, जैसे कि Nimki ज़्यादातर होते हैं। तो चलते हैं अब हम नेक्स्ट लोई की तरफ। ठीक उसी प्रकार जैसे हमने फर्स्ट लोई को बनाया है, उसी प्रकार हम सारे लोइयों को ठीक से बेल कर उसे गोल आकार देकर उसे अपने मनपसंद शेप से पिज़्ज़ा कटर या नाइफ से काट लेंगे। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर कढ़ाई चढ़ाकर हमें उसे गर्म होने देना है। कढ़ाई गर्म होने पर जब तेल भी गर्म हो जाएगा तब हमें धीरे-धीरे सारे निमकियों को, जिसे हमने पिज़्ज़ा कटर या नाइफ से काट कर रख दिया है, उसे धीरे-धीरे तेल गर्म होने पर हमें कढ़ाई में छोड़ देना है। ध्यान रखिएगा गैस का फ्लेम मीडियम या कम होना चाहिए। बिल्कुल भी इसे हाई फ्लेम पर मत पकाइए, क्योंकि इससे Nimki जल सकती है और Nimki ख़राब भी हो सकती है। इसीलिए प्रिकॉशन के तौर पर गैस का फ्लेम को लो या मीडियम तक रखें। अब हम गैस में सारे निमकियों को एक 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 बार में तौल लेंगे। इसे हम शैलो फ्राई बोलते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि इसमें एक क्रंचीनेस आ जाता है Nimki में। तो इसी तरह हम सारे निमकियों को तौल लेंगे और हमें एक एक बार निमकियों को तब तक तौलना है जब तक कि ये एक गोल्डन कलर इसमें न आ जाए। अब हम सर्व कर सकते हैं गरम गरम Nimki. तो बन गई ना बंगाल की Nimki और नमक पारे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चलते हैं, फिर मिलेंगे।